हेलो एवरीवान और वेल्कम बैक टो आवर यूट्यूब चैनल सेवी फॉरेंचिक्स आज हम बात करने वाले हैं आईपीसी वर्सिस सी आरपीसी यहां पर हम देखेंगे आईपीसी जापका इंडियन पीनल कोड होता है और जापका इस oleh क्रिमिनल कोड फेरा कहते हैं इन दोनों में क्या difference होता है कीस तरह से इसको हम समझेंगे टेवकि इससे पहले मैंने बहुत सारे सेक्षिनस करवाव सब लेकिन दिखक्स ह seven Temple सी इक और वहारी टीटीब कुछ CRPC करें तो इसको हम किस सरा से समझें ठीक है और इससे पहले एक हमारा वीडियो आया था Criminal Justice System का तो वहाँ पर हमने बात करी थी आपके कुछ होते हैं Procedural Law और कुछ होते हैं आपके Substantive Law ठीक है तो उसी के अंदर इन दो होती है और साथ में सबसे important वह है जो आपके death penalty होती है वह किस-किस condition में applicable होती है ठीक है वो उसके बारे में हम समझाएं कि कौन-कौन से sections होते हैं इसमें आपको death penalty की punishment में होती है उसके बारे में समझेंगे जो आपका IPC होता है इसका क्या मितलग होता है ठीक है जो आपका IPC है यह आपका 1860 में inact किया गया था और IPC define करता है different types of crimes and prescribes appropriate punishment for offenses मितलब कि जो आपका IPC है जो आपका Indian Penal Code है यह बताता है कि कितने तरह के आपके crime होते हैं और जो भी crime होते हैं उनके लिए क्या appropriate punishment हो सकती है जो भी वो offense करते हैं जो भी कोई criminal offense करता है उसके लिए proper उसको क्या punishment मिलने चाहिए वो पूरी चीज यहां पर आपका IPC में define किया जाता है इसमें जो offenses होते हैं वो अपने classify करे जाते हैं अलग-अलग category में इसमें पहला आता है आपका offenses against state, next है armed forces, then public order, public justice, public health, safety, morals, human body, property and offenses relating to elections, coins, government stamps, weights and measures, religion, documents and property marks, marriage and defamation तो यह आपकी अलग-अलग यहां पर category है जिनके अंदर आगे के जो further crimes होते हैं उनको proper अलग-अलग classify किया गया है उनकी punishment के बारे में बताया गया है तो यह सारी चेज़ें आप यह IPC के अंदर define होई हैं ठीके IPC में total आपके 511 section है यह point बहुत important है और उसके अलावा यहाँ पर डिसमे के 511 में से 0,330 है उनके यहाँ पर punishment के बारे में बात हुई है बने total 511 sections है और इसमे के 330 sections है है इसलों अलग-अलग punishment के बारे में बताया गया है तो यह लाइन बहुत important है और यह दोनों तो important हैं टोटल 3-30 sections है इसमें आपके अलग-अलग punishment के बारे में बताया गया है तो यह line बहुत important है और बाकि यह दोनों तो important हैं तो यह हो गया अनभीम आगे move करते हैं और यहाँ पर क्या है यह जो आपका IPC होता है इसके अलावा जो आपका local and special law होते हैं यह आपके penal provision contain करते हैं basically यहाँ पर जो हम बात कर रहे हैं यह आपके substantive law है ठीक है यहाँ पर यहाँ आपके substantive law का मतलब होता है यह आपके mode आपके basic laws है जहाँ पर punishment के बारे में बताया जाता है यही पर IPC में तो सारे के सारे punishment और definitions crime के बारे में वोसे बताया गया है उसके अलबह यहां पर कुछ आपके local और special law होते हैं जिनको की प्रोसीजर नहीं substantive law के अंदर include करा जाता है local laws और special laws ठीक है यह भी आपके particular subject को लेकर ठीक है यह जो law होते हैं inact किये गया है from time to time mainly to deal with the new emerging forms of crime and to protect the interest of the weaker sections of society जो आपके local law है जो आपके special law है इनमे time to time changes आते रहते हैं अगर कोई problem आई है कोई नया कुछ crime आया है या फिर कोई भी ऐसी चीज़ है जो अभी तक इनके अंदर include नहीं किया गया है तो वो ची आपकी इसमें upgrade करके इसमें amendment करके इसमें include कर दिया जाता है और यह आपके basically जो नए emerging forms होते हैं crime के या फिर जो आपके अगल अगल तरह के crimes होते हैं जो weaker sections of society के उन सबको protect करने के लिए आपके local laws और special laws को बनाया गया है तो यह हो गया आपका एक चीज और यहाँ पर आगे क का मतलब होता है कि अगर आप किसी बितरे का कोई भी crime कर रहे हैं तो वो crime कौन सा है उसको IPC में define क्या है साथ साथ वो जो भी crime है उसके लिए जो आपको punishment मिलनी है तो वो किस तरह के आपको punishment मिलनी है कौन सी आपको punishment मिलेगी आपको एक साल की सजा होगी जेल में 10 साल 5 साल lifetime imprison of a death penalty तो वो चीज़ आपकी IPC में बताया गया है basically क्या आपको punishment मिलनी है वो चीज़ आपकी IPC में clarify करी गई है चीक है उसी तरह से यहां पर death penalty के भी रहते है cases जिसको हम capital punishment भी कहते हैं चीक है तो आपकी capital punishment होता है यह एक जो term है यह बहुत important है क्योंकि ऐसे हो सकता है आप मे आपको और पूरी जो चीज होती देशी कोई तो वहां पर आपके total investment है उसको हम बोलते है capital investment मतलब कि आपकी पूरी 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 लगा रहे है जो पूरी investment कर रहे है वह चीज लेकिन यहां पर आपको capital punishment का मतलब होता है आपको आपको death penalty मतलब आपकी जो पूरी की पूरी life है आपने जो पूरी life invest करी है वही उसी चीज़ को पूरी तरह से खतम कर देना वही आपकी जो life है वही ले लेना तो यहाँ पर आपकी जो death punishment मिलती है तो उसी को हम बोलते हैं यहाँ पर capital punishment तो यह term बहुत important है इसको याद कर लिज आती है मतलब की आपको sentence to death का punishment मिलती है तो यहाँ पर section 120 B होता है इसमें अगर आप कुछ criminal conspiracy करते हैं तो उस case में आपको death penalty की permission मिलती है second है आपका section 121 यहाँ पर war against government of India section 132 इसमें अगर आपने mutiny का case होता है mutiny का मतलब होता है अगर आप कुछ किसी चीज का विद्रोह करते ह हैं revolt करते हैं rebellion वाली आपकी कुछ जो काम करते हैं या आप किसी जिसके लेकर वगावत करते हैं मतलब कुछ आप बिलकुल government के against बहुत ही मतलब अलग करते हैं बिलकुल विद्रोही type से काम करते हैं तो वो चीज़ आपकी 132 section के अंदर आती है ठीक है then next है आपका section 194 194 में क्य प्रूफ करने के लिए उसको बढ़ावा देने के लिए कि अपने कोई भी capital offense किया है तो उस condition में आपका section 194 लगता है और यहाँ पर भी आपको death penalty के punishment मिलती है next है आपका section 302 section 302 जो होता है वह होता है आपका punishment for murder section 13 sorry section 303 जो होता है punishment for murder by life convicted ठीक है तो यह दोनों में confusion हो सकती है 302 में punishment for murder मतलब किसी ने अगर murder किया है तो उसके लिए आपको यहाँ पर punishment मिलेगे और section 303 में कोई अगर किसी को lifetime imprisonment मिला हुआ है और वो murder करता है तो उस condition में आपका section 303 लगता है ठीक है next है आपका section 305 इसमें क्या है abating society मतलब किसी individual को suicide करने के लिए provoke करना उसको कहना करने पर मजबूर हो जाए तो यह आपका section 305 आजाता है next is section 364 का ace part इसमें kidnapping for ramson मतलब कुछ फिरौती या फिर कुछ threatening वारे cases होते हैं तो उस तरह के चीजों के लिए kidnapping करना तो वहाँ पर आपका section 364 लगता है section 396 में क्या है banditry with murder मतलब कि जो आप यह डाकू अगेरा होते ह है तो उनकी help से murder करवाना या murder करना या वो लोग अगर murder करते हैं तो वह आपका section 396 में आ जाता है then last है आपका section 367 का a part यहां पर होता है रेप अगर किसे individual ने रेप किया है तो उस condition में उस पर यह आपका section लग सकता है और यहां पर भी आपकी death penalty की punishment मिलती है ठीक है तो यह स सारे sections important हो सकते हैं तो इनको याद कर लीजेगा यह आपके exam में question बन सकते हैं इस पर कोई भी question बन सकता है और यह जो आपका इन सब को बहुत अच्छे से याद कर देजाएगा तो यह हो गया आप यह मागे move करते हैं और अब हम बात कर लेते हैं CRPC के बारे में तो यहाँ पर CRPC जो है आपका 1973 में in act किया गया था और proper force में आपका 1st April 1974 में आय था मतलब यह act आपका 1973 में बन गया था और जो अब अब जब इसका proper इसका use करने लगे थे वो आपका 1st April 1974 से इसको proper use में लाया गया था देखें इसमें total 484 section है दो schedule है और 56 form है इसमें और जो आपके sections है उसको divide किया गया है total 37 chapters में ठीक है मतलब आपके total 484 sections है और इन section को total 37 chapters में divide किया गया है दो schedule है और 56 form है तो यह line में सारी चीज़े बहुत important है इसको याद कर लीजेगा इसके अलावा अब हम बात करें कि जो CRPC होता है वो basically क्या बताता है so it provides the machinery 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 का मतलब है procedure बता collection of evidence determination of guilt or innocence of the accused person and determination of punishment of the guilty मतलब कि जिसे कि आपको इसके नाम से थोड़ा बहुत idea लग रहा होगा कि यह चीज़ जो होती है अगर कोई crime हुआ है कहीं पर किसी भी तरह कोई भी crime हुआ है तो उस crime के साथ में हमको कैसे deal करना है हमको किस तरह से investigation को perform करना है क्या हमें procedure follow करना चाह चाहिए किस तरह से वहाँ पर evidence का collection करना चाहिए जिस suspect जो criminals होते हैं उनके साथ किस तरह से apprehension करना चाहिए किस तरह से हमको guilty को जो guilty होता है उसको determine करना चाहिए इनोसेंस को कैसे बचाना चाहिए किस तरह की punishment वगएरा के लिए क्या क्या procedure follow करना चाहिए मतलब overall किसी तरह कोई भी case हुआ है कोई भी crime case हुआ है तो उसके साथ में हमको किस तरह से deal करना है हमको क्या procedure follow करना है उसका पूरा identification करने के लिए उस पूरी case के बारे में पूरी proper investigation करने के लिए हमको क्या क्या procedure को follow करना चाहिए तो वो procedure के बारे में आपका criminal procedure code के अंदर कूरा detail में बताया जाता है अलग-अलग sections के अलग-अलग chapters के अलग-अलग उसके अंदर ठीक है and it also deals with the public nuisance prevention of offenses and maintenance of wife, child and parents ठीक है तो यह चीज़ भी आपकी CRPC के अंदर ही include करी जाते है कि किस तरह से हमें जो भी offense हो रहे हैं उनको prevent करना है maintenance जो होता है wife, child, parents का उनके बारे में उसके लवा जो public nuisance होते हैं वो सारी की सारी चीज़े भी आपकी CRPC के अंदर ही include करी जाती है तो यह हो गया और अभी हम आगे move करते हैं और यहाँ पर क्या है जो आपका CRPC है यह एक मतलब यह होता है कि वो आपके law वो act जो describe करते है procedure to be followed in a criminal case from registration, investigation and to its final disposal after a proper trial by a court of law मतलब कि कोई crime वही चीज़ है कोई crime हुआ है तो उसके registration से लेकर के investigation और last में जो final result आता है proper trial वगरा होता है court में वहा तक हमें क्या procedure पूरा continuously follow करना चाहिए उसके बारे में हमारे procedural law के बारे में उसके बारे में जो जितने भी procedural law होते हैं वो बताते हैं और procedural law कौन है यह आपका है CRPC ठीक है then criminal law makes a distinction between two categories of offenses cognizable and non-cognizable जो criminal law होते हैं उनको basically यहाँ पर दो category में classify के आ जाता है Cognizable and non-cognizable Cognizable में आपके वो सारे offenses आते हैं जो बहुत जदा heinous type के बहुत serious type की crimes होते हैं और non-cognizable में जो बहुत ज़्यादा serious नहीं होते हैं जो थोड़ी से crime-to-crime है लेकिन बहुत serious नहीं है बहुत dangerous इन्जरस Style कों बहुत heinous crime नहीं है तो वो आपका non-cognizable हो जाएगा और यहीं पर अगर बहुत heinious टाइप का crime में बहुत serious condition वाला crime हुआ है तो वो आपका cognizable offense में include करा जाता है अब इसके अंदर भी जो cognizable offense होता है इसको भी further classify करते हैं इसमें यह से section रहता है आपका तो उसमें आता है cognizable offense amounting to murder cognizable offense but not amounting to murder तो यह भी चीज होती है तो इनके बारे में already हम पहले एक दो वीडियो के अंदर बढ़ चुके हैं तो अगर आपने वॉला वीडियो नहीं देखा है तो ऐसे तो उसको रूणना मुश्किल हो जाएगा जल्दी है मैं इसके लिए separate video बना दूँगी तो वहां से आपको समझ में आ दाएगा इससे पहले जब मैंने कराया था तो किसी एक वीडियो के अंदर एक चोटा सा portion आया था तो वहां पर मैंने इसको बताया था तो इसके लिए मैं separate video बता दूँगी तो बना दूँगी तो महां से आप इसको देख लेंगे तो यह हो गया आपका CRPC के बारे में और यहां पर हम बात कर लेते हैं यहां पर पूरा proper classification type से लिखा हुआ है जो आपका IPC है जो आपका CRPC है उसमें क्या basic difference है तो यहां से वही सारी चीजह जो मैंने अब ही तक आपको बताई हैं बस यहां पर पूरा proper classification type से लिखा हुआ उसको समझने में बहुत आसानी हो जाएगी जैसे कि IPC में क्या लिखा है IPC जो आपका refer to the basic criminal law enforced in the country to cover all sort of criminal activities and provide remedy to them CRPC में क्या है implies the law enforced in India for regulating criminal law procedure that should be followed during a criminal case Next जो आपका IPC होता है ये provide करता है common penal code और जो आपका CRPC होता है ये strengthen करता है law concerning criminal procedure को IPC जो होता है वो एक तरह का substantive law है और जो CRPC है वो एक तरह का procedural law है IPC में क्या होता है अलगलक तरह के जो crimes होते हैं उनके बारे में और जो उनकी punishment है उसके बारे में बताया गया है और CRPC जो है वो बताता है step क्या होती चाहिए किसी भी case को step by step हमें किस तरह से उसका final result तक पहुचने के लिए क्या आपको steps को follow करना चाहिए तो यह चीज़ आपकी CRPC में बताया गया है तो यह वही सारी चीज़े जो अभी तक मैंने आपको explain करी है बस यहां पर यह है कि पूरा proper आपका classification type से लिखा हो बाए तो यहां से आपको चीज़े और अच्छे से clear हो जाएंगे यहां तक आपको basically CRPC और IPC में क्या difference होता है वो समझ में आगया होगा तो अब आपको चीज़ों को समझने बहुत असानी हो जाएगी कि कौन से section आपके CRPC में आएंगे कौन से section आपके IPC के अंदर आएंगे यहां तक आपको चीज़े बहुत अच्छी से clear हो गही होगी बट फिर भी कोई doubt रह जाता है तो comment section में लिख दीजेगा और अगर आपको यह video पसंद आया तो comment section में जरूर से लिखकर बताएगा कि आपको यह video कैसा लगा और यह video यहां पर complete होता है आप हमें follow कर सकते हैं हम ब्लॉगर आप भी जरूर से follow कर लिजेगा यहां पर हमारी जो blogger site है यह change होगे quiz हो गई भी quality content पहुँच सके और अपने नेट के preparation को और दोधा enhance कर सके चानल पर नेर तो चानल को subscribe कर लेंगे बेल एकन प्रेस कर लेंगे for daily updates and thank you so much for joining me here